Hello friends, welcome back to my channel. आज का जो मेरा वीडियो है वो बहुत ही हार्डी प्लांट है जिसका नाम है bougainvillea और इसके जो फ्लावर हैं वो बहुत ही खूबसूरत होते हैं और इसका जो प्लांट है वो आपको रोड साइड देखने को मिल जाएगा और बहुत ही इसका जो प्लांट होता है हार्डी प्लांट होता है और ज़्यादा से ज़्यादा गर्मी भी पड़ रही हो ना तो उसको भी ये बर्दाश्त कर जाता है और इसको एक दो दिन पानी ना भी दिया जाए तब भी ये आ, ये मरता नहीं है और ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है, यानी कि लो मेंटेनेंस प्लांट है ये। और नर्सरी में इसका जो प्लांट होता है वो डेढ़ सौ से लेके दो सौ, ढाई सौ यानी ग्रोथ के हिसाब से ये मिलता है। और इस प्लांट को आप आसानी से कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। और मैं भी इसकी कटिंग लेकर आई हूँ रोड साइड से। और ये कलर मेरे पास नहीं थे, मेरे पास लाइट पिंक कलर है, ये डार्क पिंक और एक है गाजरी कलर। तो ये दो कलर की मैं कटिंग लेकर आई हूँ और मैं इसे अपने गार्डन में कटिंग से लगाने वाली हूँ और आप सबके साथ भी ये सब शेयर करूँगी। तो आप सब भी ये देखिएगा कि कैसे इसको हम कटिंग करके ग्रो कर सकते हैं और इसकी जो सॉइल है वो भी वेल ड्रेन आपको बनानी है। और मैं इसको लेकर आई थी तो मैंने इसको पानी में डाल दिया था जिससे कि जो कटिंग है वो सूखे ना। और ये एक दिन बाद का वीडियो है, ये देखिए अभी भी इसकी जो जो लीव्स हैं वो बिल्कुल सही हैं। इसमें जो है मोटी से मोटी कटिंग और पतली कटिंग भी लग जाती है, लेकिन बिल्कुल कच्ची कटिंग नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल ऊपर की ग्रोथ होती है जो, वो नहीं होना चाहिए। तो ऐसे ही मैं इनमें से कटिंग को छांट लेती हूँ। और ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है, अगर आपके गार्डन में लगा होगा तो बहुत ही खूबसूरत लगता है, गुच्छों में इसकी फ्लावरिंग होती है और हार्डी प्लांट तो ये है ही। तो देखिए मैं इसको कट कर लेती हूँ। ये देखिए ऐसे ही आपने तिरछी कटिंग कर लेनी है। ये देखिए इतनी लंबी लंबी आपने इसकी कटिंग रखनी है। और जितने भी इसमें फ्लावर्स हैं, लीव्स हैं, उनको आप हटा दीजिएगा, क्योंकि इनका अभी कोई काम है नहीं, क्योंकि रूट्स तो है नहीं। तो ये सभी आप जो भी लीव्स हैं उनको हटा दीजिएगा। एक दो लीव्स अगर रहना आप रखना चाहते हो तो रख सकते हो, लेकिन ज़्यादा लीव्स मत रखना। और देखिए इतना आपने इसको सॉइल में डाल देना है, थोड़ा ज़्यादा ही आप सॉइल में डालिएगा, क्योंकि हम थोड़ा सा भी अगर सॉइल में थोड़ा सा ही अगर सॉइल में डालते हैं, अगर बाई चांस हम पानी देना भूल जाएं या कुछ है तो ऊपर की जो सॉइल है वो ड्राई हो जाती है, तो उससे भी आपकी जो कटिंग है वो मर सकती है। तो आपने ये ध्यान रखना है, थोड़ा ज़्यादा ही हिस्सा जो है नीचे ज़मीन के अंदर होना चाहिए, यानी कि पॉट के अंदर होना चाहिए। और पॉट के अंदर ये बहुत ही आसानी से हो जाता है, बस इसकी आपने कटिंग करते रहना है। और अभी तो ये कटिंग ही लगा रही हूँ, तो अभी आप छोटा पॉट भी ले सकते हो, लेकिन जैसे जैसे ये ग्रोथ पकड़ेगा तो थोड़ा बड़ा पॉट आप इसको दे दीजिएगा।
ये देखिए, इतनी मैंने कटिंग कर दी है इनकी और तिरछी कटिंग करना और इसको ऐसे करके आपने लगा देना है। कम से कम आप सात आठ कटिंग तो लगाए ही। और बरसात का सीज़न है तो सात आठ सारी की सारी आपकी कटिंग चल जाएगी, लेकिन फिर भी अगर ना चले कोई एक दो तो कुछ ज़्यादा कटिंग लगाओगे तो आपको ज़्यादा प्लांट मिल जाएँगे। और ये देखिए थोड़ी सी मोटी कटिंग है, इसकी जो है मोटी कटिंग भी आसानी से लग जाती है। ये पेंसिल के आकार से भी थोड़ी सी मोटी है तो मैं इसे भी लगा दूँगी। ब्रांच है ये सूख जाएँगी तो इन सबको मैं हटा देती हूँ। और ये देखिए यहाँ से थोड़ा सा तिरछा आप कट कर लेना, जिससे कि जो पानी हम डालें वो अटके ना वहाँ पर और सीधा सॉइल में चला जाए, जिससे कि जो रूट्स है नीचे से सड़ेगी नहीं। ये आप ध्यान रखिएगा, जितनी भी आप कटिंग लगाते हो तो थोड़ा तिरछा कटिंग कर कीजिएगा। तिरछी कटिंग हम इसीलिए करते हैं, जैसे ही पानी हम डालते हैं ना ऊपर से तो वो जो ये ब्रांच है ये अपने अंदर ना लेकर नीचे सीधा सॉइल में चला जाए पानी, इसलिए हम इसकी तिरछी कटिंग करते हैं। नहीं तो तिरछी कटिंग नहीं करने से क्या होता है कि पानी उसी में ही इकट्ठा हो जाता है और जो आपकी ब्रांच है वो सूख जाती है। और अब मैं इसमें पानी डाल दूँगी। और आपने ये ध्यान रखना है कि आपने इसकी सॉइल को सूखने नहीं देना है और हिलाना डुलाना भी नहीं है इस पॉट को। इस पॉट को आप छाया वाली जगह पे रख दीजिएगा। छाया का मतलब है पेड़ पौधे हैं जो आपके, उन्हीं के ही अंदर छुपा के इनको रख देना, क्योंकि कभी बारिश हो रही है, कभी फिर धूप पड़ जाती है, तो अगर इसमें धूप पड़ गई तो जो है इसकी ब्रांच है वो सूखने लग जाएँगी। ये आपने ध्यान रखना है, इसको आपने छाया में रखना है। लेकिन वहाँ पर हवा धूप हल्की हल्की पड़े, ऐसा नहीं कि बिल्कुल आपने बंद कमरे में रख देना, बंद कमरे में नहीं रखना है इसको। पेड़ पौधों के बीच में अपने जो गार्डन है उसमें छिपा के पीछे की साइड रख देना है, जिससे कि इसमें धूप डायरेक्ट ना पड़े। और ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है, जैसा कि आपको दिख ही रहा होगा, बिल्कुल एक गुलदस्ते की तरह ये होते हैं। और इसमें भी बहुत सारी वैरायटी होती है, बहुत सारे कलर्स आते हैं। तो जो भी कलर आपको रोड साइड देखने को मिलता है bougainvillea का, तो उसकी कटिंग आप लाकर घर में लगा सकते हो। और इस प्लांट की कटिंग लगाने के लिए आपको वेल ड्रेन्ड सॉइल यूज़ करनी है, यानी कि हाफ सैंड होनी चाहिए उसमें और हाफ ही उसमें सॉइल होनी चाहिए। और अगर आपके पास पुराने गमले पड़े हैं तो उसकी मिट्टी भी चलेगी, बट उसमें फर्टिलाइज़र नहीं डला होना चाहिए, यानी कि नया फर्टिलाइज़र नहीं डला होना चाहिए। जो पहले से उस पॉट में है उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि हम नया जब फर्टिलाइज़र डालते हैं तो वो जो कटिंग को सड़ा देता है। तो आपने ये ध्यान रखना है कि पुराने पॉट की जो सॉइल है उसको यूज़ कर सकते हो आप। और और इस प्लांट की जो कटिंग है उसे लगने में थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है। जैसे और प्लांट है उनकी कटिंग पंद्रह बीस दिन में आ जाती है उनकी रूट्स, लेकिन इसकी जो कटिंग को लगने में कम से कम तीन महीने का टाइम लग जाता है रूट्स आने में। और लीव्स तो इसके एक महीने के अंदर ही आपको ऊपर से दिखने लग जाएँगे, लेकिन जो है रूट्स आने में टाइम लगता है। और अभी सितंबर का महीना शुरू हो गया है, तो उसके बाद ये एक दो महीने में विंटर आ जाएगा तो विंटर में जो है इसके जो प्लांट है वो डोरमेंसी में चला जाता है, वो ग्रोथ नहीं करता है, रुक जाता है वहीं पे। तो और उसके बाद ये फरवरी में फिर से ग्रोथ पकड़ता है। तो आपने ये ध्यान रखना है, अगर आपने कटिंग लगाई है तो वो ग्रोथ नहीं करेगी अभी, क्योंकि विंटर आ जाएगा बाद में, जब तक इसकी रूट्स आएँगी तब तक विंटर आ जाएगा। तो आपने ये ध्यान रखना है, इसको उखाड़ के फेंकना नहीं है। और इसमें फिर फरवरी में फिर से इसमें अच्छे से फुटाव होगा और इसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है। और इसको जो है अच्छी फ्लावरिंग के लिए पूरे दिन की धूप इसको चाहिए, अच्छी सी धूप इस पर पड़ती है तभी इसमें बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग होती है। और ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, तो आप सबके गार्डन में ये होना भी चाहिए और बहुत ही ईजिली ये लग भी जाता है। और नर्सरी में तो इसके प्राइस बहुत ज़्यादा होते हैं, तो आप घर में इसको तैयार कर सकते हो। और अभी बेस्ट टाइम है इसकी कटिंग को लगाने का। आई होप कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जो भी मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Thank you.